अब मैं इसको अपने बैंक में आपको लेके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं अपने बैंक में ये लोन का पैसा ले रहा हूँ और यहाँ पे देख लो। तो गाइज़ ये अभी मैं आपके सामने अप्लाई किया, डिसबर्समेंट अमाउंट था नाइन थाउजेंड एटी टू रुपीज़ और उतना ही मेरे बैंक में ये लोग क्रेडिट भी किए हैं। मुझे रिपेमेंट करना है दस हज़ार एक सौ कुछ रुपया था, मैं आपको दिखाया था।
Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, लोन लेके दिखाने वाला हूं और ऐसे लोन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जो गाइस आपको दे देता है फटाफट लोन, सिर्फ आपके Aadhaar card, PAN card, selfie से, ना ही कोई बैंक स्टेटमेंट, ना ही कोई Salary Slip, आपको कुछ भी नहीं देना है। मैं आपको इस एप्लीकेशन से खुद अपने लोन एप्लीकेशन से आपको लोन लेके दिखाऊंगा, ठीक है। इस एप्लीकेशन को मैं अभी प्ले स्टोर से डाउनलोड किया हूं और मैं इससे लोन लेके आप सभी लोगों को दिखाने वाला हूं। सिर्फ मेरे Aadhaar card, PAN card, selfie से मुझे ये एप्लीकेशन लोन दे रहा है, ना मुझे इसमें कोई बैंक स्टेटमेंट देना है, ना ही कोई Salary Slip देना है। गाइस अगर आपको भी लोन चाहिए, वीडियो पूरा आखिरी तक देखिएगा। मैं आज लाइव प्रूफ लोन लेके आप सब लोगों को दिखाने वाला हूं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं, मैं अपने बैंक में पूरा लेके दिखाने वाला हूं। बहुत ही कम डॉक्यूमेंट्स में बहुत ही बढ़िया लोन एप्लीकेशन है जो आपको लोन दे देता है। हालांकि थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट ज्यादा है, बट आपको लोन फटाफट से दे देता है, ठीक है। लोन चाहिए, वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिए, एंड तक देखिएगा। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। साथ ही में गाइस लोन लेने से पहले कुछ बातों का जरूर ध्यान रखिएगा। अगर आप लोन का टाइम टू टाइम रिपेमेंट कर सकते हो, समय से लोन का ईएमआई चुका सकते हो, तभी लोन के लिए अप्लाई करिएगा, तभी लोन लीजिएगा। सही में कोई इमरजेंसी होगा, आपको पैसों की जरूरत होगी, तभी लोन लीजिएगा। और कोई भी लोन एप्लीकेशन अगर आपको लोन देने से पहले आपसे एक भी रुपये मांगे प्रोसेसिंग फीस या फिर सिक्योरिटी मनी के नाम पे, तो बिल्कुल मत दीजिएगा। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको लेके चलता हूँ सीधे प्ले स्टोर पे, दिखाता हूँ वहां पे ये एप्लीकेशन ओपन करके इससे लोन लेके पूरा आपको लाइव प्रूफ दिखा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं।
सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो यही एप्लीकेशन है, आरबीआई रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है एनबीएफसी के थ्रू। मैक्सिमम आपको दो लाख रुपए तक का लोन दे देगा पाँच मिनट के अंदर अंदर। हंड्रेड परसेंट गाइज ये डिजिटल प्रोसेस है इस एप्लीकेशन का, कोई भी पेपर वाला काम नहीं है। एनुअल परसेंटेज इंटरेस्ट रेट यहाँ पे देख लीजिए, मिनिमम अट्ठारह परसेंट है, मैक्सिमम छत्तीस परसेंट है और चौबीस महीने के लिए ये एप्लीकेशन बोल रहा है कि आपको लोन दे देता है, लेकिन चौबीस महीने के लिए ये लोन नहीं देता है, ये बहुत ही कम टाइम के लिए लोन देता है, लेकिन हाँ लोन दे देता है। अभी मैं आपको खुद लोन लेके दिखाऊंगा। यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल देके समझाया है कि स्मॉल बिजनेस लोन के लिए अगर आपको मान लो एक लाख का लोन मिलता है तो बारह महीने के लिए मिलेगा, तीस परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट रेट लगेगा, प्रोसेसिंग फ़ीस यहाँ पे तीन परसेंट लगेगा और बाकी यहाँ पे रुपए में भी तीन हज़ार रुपये लिखा हुआ है। टोटल इंटरेस्ट आपका इतना लगेगा, इतना हर महीना ई एम आई आएगा, इतना आपके बैंक में डिसबर्स किया जाएगा। चार पांच एन बी एफ सी है जिनसे आपको ये एप्लीकेशन लोन दिलाती है, जिनसे इस एप्लीकेशन का टाई अप है। एस आई के S I Creva services private limited, M S financial services limited और पूना वाला फिनकॉर्प लिमिटेड है और भी एक दो है, आप पूरा पढ़ लेना। एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपको एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, मोबाइल नंबर डालना है, ओ टी पी आएगा वो डालना है, Aadhaar card PAN card selfie डाल के ईजिली आपको लोन के लिए अप्लाई कर देना है। तो ये एप्लीकेशन बढ़िया है, लेकिन गाइज़ ये जितना दिखा रही है ना कि आपको 24 महीने तक का लोन देगी और लाखों का लोन देगी, उतना नहीं देती है गाइज़। मैं इस एप्लीकेशन से 3-4 बार लोन ले चुका हूँ और लेके चुका चुका हूँ। अभी मैं फिर लोन लेके आपको दिखाऊंगा कितने का लोन देती है। यहाँ पे एप्लीकेशन का देख लो गाइज़, मेल आईडी है और यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर है, कोई भी दिक्कत है इनसे आप संपर्क कर सकते हो। एप्लीकेशन जो भी लोन एप्लीकेशन है इस कंपनी का यहाँ पे एड्रेस भी है। ऐप परमिशन की बात करें तो guys camera location phone SMS other सबका परमिशन लेती है, लेकिन कुछ करेगा नहीं क्योंकि एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है तो क्या ही करेगा। कॉन्टैक्ट लिस्ट का भी परमिशन अगर ले लेगा तो कुछ करेगा नहीं। हालांकि कॉन्टैक्ट लिस्ट का परमिशन नहीं ले रहा है, लेकिन फ़ोन का परमिशन ले रहा है तो उसमें आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट भी हैक कर सकता है, लेकिन कुछ नहीं करेगा क्योंकि एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है। अब मैं आपको इसका नाम बता देता हूँ और ख़ुद आपको पर्सनल अपना पर्सनली लोन लेके आपको दिखाता हूँ। सो गाइस इस एप्लीकेशन का नाम यहाँ पे देख लीजिए, किस्त इंस्टेंट लाइन ऑफ क्रेडिट इस एप्लीकेशन का नाम है, ठीक है, किस्त इंस्टेंट लाइन ऑफ क्रेडिट। यहाँ आप देख लीजिए 4.0 की रेटिंग है, 10 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 4.0 की रेटिंग है, 10 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। बाकी गाइस यहाँ से आप सी ऑल रिव्यूज़ करके, सी ऑल रिव्यूज़ करके पूरा रिव्यूज़ वगैरह पढ़ लेना, रेटिंग वगैरह देख लेना, देन आप लोन के लिए अप्लाई करना। अब मैं इसको ओपन करता हूँ और आपको खुद लोन लेके दिखा, दिखा देता हूँ। तो गाइज़ मुझे अभी तक ये एप्लीकेशन लोन दिया है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा कितना मैं लोन क्लोज कर चुका हूँ। तो यहाँ पे देखो 4 लोन, मैं इससे ऑलरेडी 3 लोन ले चुका हूँ और यहाँ पे देखो तीनों क्लोज कर चुका हूँ। स्टार्टिंग में मुझे 9000 का मिला था जो कि 31 जनवरी 2024 को था, फिर 25 फरवरी 2024 को मैं लिया 9000 का। फिर अब दो बार लोन लेने के बाद 2 महीने बाद एक एक महीने के लिए ये लोग लोन देते हैं। तीसरे महीने में देखो मुझे सिर्फ 900 एक्स्ट्रा लिमिट मिला, 9900, और अभी भी मुझे मिला है सिर्फ 9900 का ही लिमिट। यहाँ पे देख लो। अभी मैं आपको इस पैसे को अपने बैंक में लेके दिखाता हूँ, आप पूरा वीडियो देखिएगा गाइज। ये एप्लीकेशन सिर्फ आपके Aadhaar card PAN card selfie से लोन देता है, कोई बैंक स्टेटमेंट नहीं, कोई Salary Slip नहीं, लेकिन हाँ लोन देगा सिर्फ और सिर्फ आपको एक महीने के लिए। हालांकि गाइज मैं आपको बता दूँ इसमें दिखाता है कि ये बहुत दिन के लिए लोन दे रहा है, लेकिन गाइज देता नहीं है। यहाँ पे गाइज आप देख सकते हो ये लोग यहाँ पे दिखा रहे हैं कि आपको ये 2 साल के लिए लोन दे रहे हैं, लेकिन ऐसा है नहीं, ये सिर्फ एक महीने के लिए लोन दे रहे हैं। पहला ई एम आई है 25 अप्रैल 2024 को, जो है आपका दस हज़ार दो सौ रुपये के आसपास, ठीक है। दूसरा ई एम आई है सेकंड इंस्टॉलमेंट आपका देखिए 26 मार्च 2026, ठीक है, और ये है लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ अपने एन बी एफ सी को दिखाने के लिए ऐसा सिस्टम किए हैं। ये एक ही ई एम आई लेते हैं, वो भी एक महीने में। ये दूसरा जो लिखा हुआ है ना फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़, इसका कोई मतलब नहीं है, ये सिर्फ ऐसे ही ये यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, ताकि ये शो कर पाएँ कि हम 2 साल के लिए लोन दिए हैं, लेकिन ऐसा ये दिए नहीं है, सिर्फ एक महीने के लिए लोन मिलता है। आपको एक महीने में रिपेमेंट करना है ten thousand one hundred ninety three rupees. अब हम बैंक ऐड करते हैं।
मेरा पहले से ऐड है इसमें, बैंक वगैरह सब कुछ ऐड है, ठीक है। तो हम इसी पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, कंफर्म करेंगे। अब मैं इसको अपने बैंक में आपको लेके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं अपने बैंक में ये लोन का पैसा ले रहा हूँ और यहाँ पे देख लो इतना मुझे रिपेमेंट करना है, डिसबर्स अमाउंट इतना है नाइन थाउजेंड एटी टू रुपीज़। और यहाँ पे किस्त की तरफ से मैसेज आ गया S I Creva services private limited की तरफ से। यहाँ पे देख लीजिए साफ साफ आ गया, नौ हज़ार नौ सौ का अप्रूवल है मेरा। और यहाँ पे ये सब कुछ मैसेज वगैरह सब कुछ आता है। और इंस्टॉलमेंट अमाउंट मेरा देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है टू नाइन्टी थ्री, लेकिन इतना है नहीं, ये सिर्फ एक इंस्टॉलमेंट अमाउंट लेंगे जो कि है मेरा ten thousand one hundred ninety three rupees, ठीक है। तो एक महीने में गाइस लगभग लगभग मुझे कितना रुपये ज़्यादा देना पड़ रहा है, मुझे लगभग ग्यारह बारह सौ रुपये ज़्यादा देना पड़ रहा है, ग्यारह सौ रुपये के आसपास। टेन्योर तीस दिन का, देख लीजिए तीस दिन के लिए मुझे लोन मिला है। और एक महीने में गाइस ग्यारह सौ रुपये ज़्यादा है, लेकिन लोन आपको मिल जा रहा है। सही में आपको कोई काम है और आपके पास कुछ दिन में पैसा आ जाएगा तो एक महीने में हज़ार रुपये कोई गाइस बहुत ज़्यादा नहीं है अगर आपका काम हो जाए तो, ठीक है। क्योंकि आजकल आप किसी से जाओ लेने, वो भी ब्याज पे भी देगा तो इससे ज़्यादा ही ले लेगा, ठीक है। इन प्रोसेस में है मेरा, अभी दो से तीन मिनट में मेरे बैंक में पैसे आ जाएंगे और रिफ्लेक्ट होने लगेगा मेरे बैंक अकाउंट में। तो मैं, मैं अभी आपका यूनो, अपना यूनो एस बी आई खोल के आपको दिखा दूंगा। देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है congratulations your disbursement is under process, money will reflect into your bank account shortly. मतलब मेरे बैंक में जल्दी ही आने वाला है, ठीक है। यहाँ पे अपकमिंग पेमेंट्स है मेरे, जो कि अब मुझे पेमेंट करना है। अब मैं देख लो गाइस मेरे बैंक में पैसा डिसबर्स हो गया, congrats nine thousand nine hundred has been transferred to your bank account successfully. मतलब मेरे बैंक में ये पैसा सक्सेसफुली ये लोग डिसबर्स कर चुके हैं। अब मैं गाइज यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट आपको चेक कराता हूँ आया है कि नहीं पैसा। सो गाइज यहाँ पे देख लीजिए मेरे बैंक अकाउंट में ये लोग पैसा भेज चुके हैं और यहाँ पे छब्बीस मार्च दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे आप देख सकते हो किस्त की तरफ से आया है नाइन थाउजेंड एटी टू रुपीज़, ठीक है, नाइन थाउजेंड एटी टू रुपीज़। यहाँ पे देख लीजिए अभी जस्ट ये पैसा आया है छब्बीस मार्च दो हज़ार चौबीस और ये आया है नौ बजे के आसपास, ठीक है। यहाँ पे गाइज आप देख लीजिए, यहाँ पे डेट तो कहीं टाइम तो नहीं दिख रहा है लेकिन डेट दिख रहा है। तो गाइज ये अभी मैं आपके सामने अप्लाई किया, डिसबर्समेंट अमाउंट था नाइन थाउजेंड एटी टू रुपीज़ और उतना ही मेरे बैंक में ये लोग क्रेडिट भी किए हैं। मुझे रिपेमेंट करना है दस हज़ार एक सौ कुछ रुपया था, मैं आपको दिखाया था। तो एक महीने के लिए लोन है, एक महीने में ग्यारह बारह सौ रुपये ज़्यादा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है गाइज, आप सभी लोगों के लिए कोई भी दिक्कत नहीं है। मैं वीडियो बना, बनाने के लिए ये हर बार लोन लेता हूँ। तो गाइज प्लीज़ इस एप्लीकेशन से लोन चाहिए होगा, जाना प्ले स्टोर पे, किस एप्लीकेशन डाउनलोड करना, लोन के लिए अप्लाई करना। बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, पैसा भी फालतू का मेरा अब हज़ार बारह सौ रुपये लग जाएगा इसका इंटरेस्ट पे करने में। और मैं दो दो लाख रुपये का लोन लेके आप सभी लोगों को दिखाया हूँ, उसका इंटरेस्ट पे करने में पता नहीं कितना हज़ार लगता है। तो गाइज़ प्लीज़ हमारे मेहनत को समझिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। चलिए मिलते हैं आज के इस वीडियो में, बस यही था, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।